हेलो एब्रिवान मेरे चैनल में आप सब का स्वागत है आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही ठंडा ठंडा नीबू पुदीना ड्रिंक ये बहुत जल्दी बन जाता है ये केवल 2-3 मिनिट में ही बन कर तयार हो जाता है जब कभी आपको गर्मी लग रही है तो आप इस र जाती मी चल रहा है या उल्टी जैसे लग रहा है या चक्कर जैसे आ रहा है या आपके पेट में दर्द जैसा फील हो रहा है या कोई भी प्रोब्लम हो आपके सरीर में हो तो आप इसे जटपट बना के पी सकते हैं ये आपको बहुत ही एनर्जी देती है आपके सरीर में ताजगी बनी रहती है यह बच्चों और बड़ों को बहुत फायदा करता है और पसंद भी आता है तो चलिए हम बनाना सुरू करते है Summer Special ठंडा ठंडा नीबू पुदीना पानी जब भी कभी आप बाहर से आए, धूप से आए यदि आपको यह गलास रेया बाहर से और यह मजा आ सबानी है यह देखिए हम यहाँ पुदीना का पत्ते लिए है यह मिरे फ्रेशast पुदीना के पत्ते हैं इस वर नीबू करते हैं तर यह देखिए हम दो नीबू करस्ट लिए है उसमें सभी प्रेस पत्ते को डाल देंगे हेनी मुचा रोस येक चिनी नहीं डाल हैं क्योंकि हम पौडर सिगर के इसते बाहकर करेंगे याद कर लिजिएगा अगर आप यह ड्रिंक दो लोगों के लिए बना रहे हैं तो इसमें दो चमच चीनी डालिएगा अगर लोगे की संख्या बढ़ती है तो उसको इसी हिसाब से चीनी की क्वांटिटी भी बढ़ानी होगी अगर आपका ग्लास बढ़ा है और आपको चीनी पसंद है तो आप एक के बजाए देर चमच भी चीनी डाल सकते हैं चलिए अब इसे हम ग्राइंड कर लेते हैं यह देखिए हम इसको अच्छे से ग्राइंड कर लिए हैं अब इसमें डालेंगे हम वन टेबल स्पूल चीनी अब डालेंगे हम अब डालेंगे ग्रैंड की ने फोली ने और निमो के रस अब इसमें हम डालेंगे ठंडा पानी अब इसमें डालेंगे थोड़ी से काला नमा इसे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और थोड़ा से डालेंगे हम इसमें भूनी हुई जीरा पॉर्णर इससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है और हैंदी भी हो जाता है अब एक दाम इसे हम होटल इस्टाइल या मार्केट इस्टाइल कहिए इसे हम सजा देंगे इन इंबो को हम पतले पीसेस में कट करके यह देखिए थोड़ा से पुदीन पतले इसमें हम डाल देंगे यह देखिए यह दि आप लोग का हमारे वीडियो पसंद आए तो लाइक किजिए शेर किजिए जो लोग हमारे चैनल पर नहीं है यह ब्लीज सब्सक्राइब करें करें